अमाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगु नाथाय नाथाय सीताय पतिय नमः स्री राम लला भग्वान के भारत माता के सर्यू माता के सर्यू माता के जय जय सीता राम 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 उत्सों के आज के सकारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोकप्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया स्री नरेंद्र मोदेजे रास्तिय स्वयम सिवक संग के मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवत जी प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पतेल जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य महांत निर्थ गोपाल दाज जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देवग्री जी महासचीव सम्मानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन्भोमी अपने अपने छेत्र के नेत्रुत देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामजसो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यमस्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवजी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ प्रभु रामलला के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार्क विराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंत्राल के उप्रांत आज के इस चर्चिर्प्रतिक्सित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी हैं क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना हैं मन भावुक है भावविवोर है भावविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जन भूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँक हरस और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन राघो राम लला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है गर्व है और संतोष के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दरजनों पीडियां अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभवत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्थली पर मंदिर निर्माण के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्धति से उपर उठकर के, राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा परफुलित है, इस बाद से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोधी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम स्वगुन सुब होई कि अभी गर्वग्रय में बैदिक विधी स्मिधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही जैसे तुलसी दाश्जी ने कहा कि नवा कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम धन्य है वसिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है विचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच मुझे पूजय संतों और अपनी गुरु परंप्रा का पूर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंप्राओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुती दे चुकी है उनकी पावन इस्मिर्तियों को मैं यहां पर कोटी-कोटी नमन करता हूं सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए रास्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धू हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौव विवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं और उससे भी बड़भागी हैं वो जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे है जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित प्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिध होती रही चोटिल होती रही किन्तुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृ अर्दिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिव्य और भव्य योध्या का साखसात्कार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के द्रड़ संकल्प इच्छा सक करते और दूर द्रिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले कल्पना से परे था कि योध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजिय में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सहोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्छ अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रम्म कुंड भरत कुंड सूरज कुंड विभिन्न कुंडों के काया कल्प संग्रक्षन संचालन रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेन परंपरा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेन वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भौश्य की जरुपतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अंसार सभी नगरिये सुब्धाएं भी विक्सित हो रही है इस मौक सदाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेड़ा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया रहा है पूरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है ये एक नगर या तीरतभर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की बिजए है जिसे सत्यमेवट जैते की रूप में भारत के राज Mia में की कार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का बिजए बहारत के गौर्व की पुनर्पर्थिष्टा में अयूद्ध्या का धिव्य दिपउस इबोotte रहा है और स्री राम लिला की प्राण प्रतिष्था का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है से राम जन्भुई मंदिर की स्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट रहिये पर वो राम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कोंए बाधां नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गडगडा हट नहीं होगी करफ्यूद नहीं लगेगा अपे तो यहां दिपोच्सो रामोच्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लिला का बिराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोचना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका राम राज्य धेदभाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुमी मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों अभियंताओं सिल्पियों और सिराम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एठ्यासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी आदरिय सरसंग चालक जी माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से फिर्दै से स्वागत और अविनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज की स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अविनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ जैजै सीताराम